हेलो दोस्तों कैसे हो आप लोग मैं इतने दिनों से वीडियो को अपलोड नहीं कर पाया था क्योंकि मेरे मोबाइल खराब होने की वज़े से वीडियो को अपलोड नहीं कर पाया था प्लीज मुझे माफ कर दो आज के बाद देली वीडियो आती रहेगी इसलिए आप पहले जैसे ही स्पोर्ट कीजिएगा, तो पिछले एपिसोड में हाउचेन और जिंग शान की बीच में मैच अनाउंस हो गया था, जिसके बाद हाउचेन ने उसके ऊपर अटेक करने की कोशिश की थी, लेकिन जिनी विंग्स का इस्तिमाल करके आसानी से बच गया था, और अब इस बात की वज़े से सभी लोग हैरान हो गए थे, क्योंकि असल में लेवल सिक्स के पास ही उरने वाली एबिलिटी होती है, जबकि उस अपोनेंट अभी भी सिर्फ फोर्थ लेवल में होता है, जिसके वज़े से किसी को समझ में नहीं आता की वो उर कैसे रहा है, लेकिन तभ मेंशा ही कुछ न कुछ अजीब हरकते करता रहता है, अब इसकी वज़े से हम देखते हैं कि हाउचेन भी परेशान हो गया था, क्योंकि वो अपनी नॉमल अटाक से किसी भी कंडीशन में उसे नहीं हरा सकता था, क्योंकि जिंशन बहुत ही स्पीड के साथ में उड रहा हो इसलिए हाउचेन अब अपनी लाइटिंग स्वार्ड को इस्तिमाल करने के बारे में सोचता है, और फिर तुरंथ ही इसकी मदद से उस अपोनेंट की ऊपर अटेक कर देता है, लेकिन हम देखते हैं कि वो अपोनेंट इन सभी अटेक से खुद को बहुत ही आसानी से बचा कर खुद हाउचेन भी पूरी तरह से हैरान हो गया था, इसी के साथ हम देखते हैं कि बाकी लोग भी अपोनेंट की स्कील को देखकर बहुत ही ज्यादा इंप्रेस हो गए थे, और तभी अपोनेंट हाउचेन से कहने लगता है कि तुम अपने अटेक से मेरा कुछ भी नही कर पाओगे, क्योंकी एसल में उसका एक्विपमेंट किसी भी स्पिरिचल पावा को कंस्यूम नहीं कात था, जिसकी वज़े से वो इसकी मदद से पूरे त्री दिन और त्री रात आराम से उड़ सकता था, इसी लिए हाउचेन अब अपनी इतनी कोशिश करने के बाद भी उसे कुछ नहीं कर पाता, और जिक्वान इसके अटेक से खुद को बहुत ही आसानी से बचा लेता है, लेकिन हम देखते हैं कि उसके एक साथ ही को पता होता है कि जिक्वान ज्यादा देर तक हाउचेन के सामने नहीं टिक पाएगा, और वहीं दूसरी तरफ जिक्वान कुछ भी नहीं कर पाओगे, इसकी साथ हम देखते हैं कि उसे अपने इस एक्विक्मेंट के ऊपर बहुत ज्यादा यकीन होता है, और इसलिए वह अपने दोस्तों के पास आकर उनसे पूछता है कि ये कैसा लगा, फिर हम देखते हैं कि बहुत से लोग जिंशान से इंप् competition है, जिसकी वजए से तुम्हें भी serious हो जाना चाहिए, अब ये इस बात को सुनकर ringtone इसके लिए sorry कहता है, और फिर इसके तुरंत बाद वह हाँचेन के पास जाकर उरने लगता है, जिसके दोरान हम देखते हैं कि उसे भी पता होता है कि वह हाँचेन को नहीं हरा पाएग लेकिन वह अपने उरने वाले ability के मदद से इस match को draw कर सकता है, अब इस उरने वाली equipment की वजए से बहुत से elders भी impress हो गए होते हैं, और वह कहाने लगते कि ये तो बहुत हाई शानदार है, क्योंकि जब तक उसका opponent fifth rank use नहीं काटा, तब किसी भी condition में उसे नहीं हरा पाएगा लेकिन हम देखते हैं कि एक master को इस बात के उपर हसी भी आ रही होती है, वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि हाउचेन भी इस बात से परेशान हो गया होता है, क्योंकि अभी भी वो fourth rank में ही है, जिसकी वजए से उसे भी लगने लगता है कि वो जिखुआन के साथ में कु तुम हेन केवल एक तरीके बताने वाला हूं, जिस बात को सुनकर हाउचेन भी कुछ समय पूरी तरह से हैरन हो गया था, इसके बाद हम देखते हैं कि हाउचेन एक बार फिर से जिंग्शान के उपर अपने lightning stop technical use काट है, इसे देखकर जिंग्शान कहाने लगता है कि तुम इस टेकनक से मेरा कुछ नहीं कर पाओगे, और इस बार भी वही अटेक से खुद को बचाने लगता है, लेकिन तभी हमें पता चलता है कि असल में हाउचेन का प्लान कुछ और है, और अब वो जिंग्शान को अपना target सेट करने के लिए ready हो गया था, क्योंकि असल में अब अपोनेंट का movement बहुत ही unpredictable होता है, जिसके वज़े से केवल lock technique का use करके ही उसे हराया जा सकता है, इसलिए अब हाउचेन भी जिंग्शान को target lock कर लेता है, अब इस बात की वज़े से यहां के बाकी लोग भी हैरान हो गए थे, क्योंकि अब उन्हें भी पता चल गया होता है कि जिंग्शान हाउचेन के सामने ज्यादा देर के लिए नहीं टिक पाएगा, और असल में attack को lock कर देने के बाद वो opponent को जरूर ही hit करते हैं, जिसके बाद हम देखते हैं कि हाउचेन के attack अब जिक्वान को follow करने लगे थे, और इसलिए अब वो जहां भी जा रहा था, उसक बात के वज़े से जिंग्शान भी बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है, और आखिर में वो हाउचेन के attack से खुद को नहीं बचा पाता है, लेकिन हम देखते हैं कि हाउचेन अपने attack से उसे जखमी नहीं होने देता है, अब इस बात की वज़े से सभी लोग बहुत ही हैर हो गए थे और हम देखते हैं कि अपोनेंट हाउचेन के attack में बुरी तरह से फंस गया होता है, लेकिन असल में हाउचेन ने अपनी attack से उसे बिल्कुल भी जखमी नहीं होने दिया था, अब इसके तुरंत बाद ही अपोनेंट हाउचेन के सामने अपनी हार मान लेता है, और इसी के साथ वह इसके उपर डया दिखाने के लिए हाउचेन को थैंक्यू भी कहता है, क्योंकि आखिरी समय के दौरान अगर हाउचेन अपने लोग को रिलीज नहीं किया होता, तब उसके इस attack में वह जरूर ही मारा जात, इसलिए वह हार मान लेता है, और ये कहने के साथ ह आज का हमारा part 1 यहां पर complete हो जाता है,